Hello friend, welcome to my YouTube channel. दोस्तों, आज हम आपको vyakhya kaushal के बारे में बताएंगे। इसको कहीं-कहीं Vyakhyan Kaushal या दृष्टांत कौशल के नाम से भी पढ़ाया जाता है या b.ed. micro teaching के अंतर्गत आता है। अगर आप इसकी फाइल बना रहे हैं या इसके विषय में आप जानना चाहते हैं कि फाइल कैसे बनाई जाती है या इसके क्वेश्चन बच्चों से कैसे पूछा जाता है, तो आप सबको ये वीडियो देखना चाहिए। सबसे पहले आप अपने विद्यालय का नाम लिखते हैं। उसके बाद अगर आप छात्र अध्यापक हैं तो छात्र अध्यापक का नाम, अगर छात्र अध्यापिका हैं तो छात्र अध्यापिका का नाम लिखते हैं। उसके बाद हम दिनांक, कक्षा वर्ग, विषय, उप विषय, कालांश और अवधि का एक ओवरव्यू खाका खींचते हैं। आपको इसको ब्लैक बोर्ड पर भी करना रहता है, ये सब कुछ अच्छे से ब्लैक बोर्ड पर लिखना रहता है। आज हम विज्ञान विषय के लिए, उप विषय है भौतिक विज्ञान के लिए लेसन प्लान बनाए हैं vyakhya kaushal का, और प्रकरण है लाइट प्रकाश। उसके बाद हम कौशल के घटक लिखते हैं। इसके आठ घटक होते हैं। इन्हीं घटकों को ध्यान में रखते हुए ही हम लेसन प्लान तैयार करते हैं। आप वीडियो पुश करके घटक को देख सकते हैं। इसके बाद हम क्रम संख्या, छात्र अध्यापक कथन और छात्र छात्रा के कथन के लिए तीन कॉलम बनाते हैं। एक में हम क्रम संख्या लिखते हैं, एक में छात्र अध्यापक कथन और एक में छात्र छात्रा के कथन लिखते हैं। हम बच्चों से एक विकासात्मक क्वेश्चन करेंगे कि अंधेरे कमरे में वस्तुओं को देखने के लिए हम क्या करते हैं, तो बच्चे बताएंगे सर हम टार्च या मोमबत्ती जलाते हैं, तभी हमको अंधेरे कमरे में कोई वस्तु दिखाई पड़ती है। उसके बाद हम छोटा सा व्याख्या प्रस्तुत करेंगे और इन्हीं व्याख्या के अनुसार ही हम बच्चों से क्वेश्चन करेंगे। हम बच्चों के सामने व्याख्या प्रस्तुत करेंगे कि अंधेरे कमरे में देखने के लिए हमें टार्च या बल्ब या लैंप जलाते हैं। ये सभी वस्तुएं प्रकाश के स्रोत हैं। सूर्य प्रकाश का सबसे बड़ा प्राकृतिक स्रोत है। जो वस्तुएं स्वयं प्रकाश उत्पन्न करते हैं उन्हें हम दीप्त वस्तु कहते हैं, जैसे सूर्य, तारे, जुगनू। और वे वस्तुएं जो प्रकाश स्वयं उत्पन्न नहीं करती हैं उन्हें अदीप्त वस्तु कहते हैं। हमने व्याख्या थोड़ा जल्दी कर दिया है। आप व्याख्या आराम से कमरे में बच्चों के सामने करेंगे और पुनः उनसे फिर क्वेश्चन करेंगे। उसके बाद हम बच्चों से क्वेश्चन करेंगे कि प्रकाश का सबसे बड़ा प्राकृतिक स्रोत क्या है, तो बच्चे बताएंगे सूर्य प्रकाश का सबसे बड़ा प्राकृतिक स्रोत है। उसके बाद हम पुनः बच्चों से क्वेश्चन करेंगे कि दीप्त वस्तु किसे कहते हैं, तो बच्चे बताएंगे जो वस्तु स्वयं प्रकाश उत्सर्जित करते हैं उन्हें दीप्त वस्तु कहते हैं। उसके बाद हम पुनः बच्चों से क्वेश्चन करेंगे कि अदीप्त वस्तु किसे कहते हैं, तो बच्चे बताएंगे जो स्वयं प्रकाश नहीं देते हैं उन्हें अदीप्त वस्तु कहते हैं। अब ये हो गया पहले व्याख्या से संबंधित क्वेश्चन, तीन क्वेश्चन। उसके बाद हम पुनः बच्चों के सामने एक छोटा सा व्याख्या प्रस्तुत करेंगे कि प्रकाश जिस पथ पे चलता है उसे प्रकाश का गमन पथ कहते हैं और प्रकाश के किरणों के समूह को किरण पुंज कहते हैं। प्रकाश की किरणें एक दूसरे के समांतर होती हैं। प्रकाश जिस वस्तु के आर पार चली जाती है उन्हें पारदर्शी वस्तु कहते हैं। इस व्याख्या के बाद हम पुनः बच्चों से क्वेश्चन करेंगे कि प्रकाश जिस मार्ग पे चलता है उसे क्या कहते हैं, तो बच्चे बताएंगे सर प्रकाश जिस मार्ग पे चलता है उसे गमन पथ कहते हैं। उसके बाद पुनः बच्चों से क्वेश्चन करेंगे कि प्रकाश के किरणों के समूह को क्या कहते हैं, तो बच्चे बताएंगे सर किरण पुंज कहते हैं। उसके बाद हम पुनः बच्चों से क्वेश्चन करेंगे कि पारदर्शी वस्तु किसे कहते हैं, तो बच्चे बताएंगे जिससे प्रकाश किरण आर पार निकल जाए वह वस्तु पारदर्शी होता है।
उसके बाद हम निरीक्षण तालिका बनाते हैं। इसमें कौशल के घटक और टैली चिन्ह होता है। जो निरीक्षक होता है जितने घटकों का प्रयोग किए रहेंगे उसके लिए यहाँ पे सही या गलत का निशान लगाता है। उसके बाद सुझाव आलोचना, अगर निरीक्षक को आपके शिक्षण में कुछ कमियां रहती हैं यहाँ पे तो वो अपने विचारों को व्यक्त करता है। उसके बाद हस्ताक्षर निरीक्षक और हस्ताक्षर पर्यवेक्षक। दोस्तों अगर वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो आप हमारे चैनल सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। धन्यवाद। वंदे मातरम।